हलो दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपनी चैनल ओटो इवी टेक वाले में मैं निकली शर्मा तो आज मैं आपके साथ ओला इलेक्रिक स्कूर्टर के रिगार्डिंग एक और बात शेयर करने आया हूं जैसे आप लोगों पता है कि आज से ओला की सेकंड फेस की बोकिंग स्टार्ट हो चुकी है और अब इत्यक्त nne ola ki second phase की bulking कर दिये और कुछ ऐसे भी लोग है जिन्होंने ola electric scooter को second और third time purchase किया है, जी हां ऐसे कई सारे screenshot आपको देखने को मिल जाएंगे Twitter पर कि जिन्होंने अपना ola scooter second time और third time पचीस किया है तो आपको समझ में आगया हुआ कि ola की दिवान की लोह के अंदर कितनी है बहुत साइ नेगेटिव कमेंट्स आते हैं ट्विटर पर अला के क्योंकि उनको अभी तक अला स्कूटर मिला नहीं है कुछ के साथ ईशू है कुछ का बैटरी प्रोल्म में है वह ठीक है बट लेकिन फिर भी बहुत लोग को ओला पसंद आ रहा है तो आज इसकी सेकेंड फेस की बुकिनी स्टार्ट हुई है जो कल तक रहेगी जिन्होंने पहले दर रिजर्व कर रहा था वो इसको आज बुक कर स अच्छा है कि यह बुकिंग जो है सिफ आज और कल कर रहेगी कल वह लोग भी बुकिंग कर सकते हैं जिन्होंने अभी तक इसको बुक नहीं किया है वह भी फुल पेमेंट कर सकते हैं और भावेश्चर ने एक ट्विट भी किया है उस ट्विट में उन्होंने मेंशन कर दि है कि जो ओला एलेक्ट्रिक स्कूटर के प्राइस है वो आगे जाके बढ़ेंगे सेकिंड फेज की बुकिंग के बाद वो प्राइस बढ़ेंगे तो प्लीज जिसको यह स्कूटर पसंदा रहा है वो इसको बुक कर लीजे मैं दिखाता हूं आपको क्यों ने क्या ट्विट कि है तो आपको दिख रहा है भाविश अग्वास ने ट्विट किया है थेंक्स तो ओल हो फॉफ पर्चेस एस्पन प्रो अल्रेडी और स्पिशल थेंक्स तो दोस वो हैव बॉट थेर सेकिंद थर्ड एस्पन प्रो लास्ट चांस तो गेट इट फ्रों वन तू नाइन नाइ बीड़े सब को बताया कि नेक्सट पर्चेस विंडो में इसका प्राइस बढ़ सकता है तो जिसको बॉक करना है इसको बॉक कर दिजी क्योंकि नेक्सप्राइज के बाद ये हंड्रेड एंड वन परसेंट इसका प्राइज इंक्रीज करेंगे तो कि चिप सोटेश चल रहे है उसके दिगार नहीं तो ऐसे ही ओला के अपडेट लेने के लिए प्लीज सब्सक्राइब करें माई चैनल ओटो एवी टैक वाला थैंक यू